सभी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आज मैं एक टॉपिक के साथ दीदी आप लोग के सामने फिर उपस्थित हुई हूँ। आज एक काफ़ी बहुत बड़ी खुशखबरी है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि प्रधानमंत्री मुद्रा लोन बैंक द्वारा दिया जाता है, लेकिन क्या महिलाओं को मिलता है? आपको पता है? दस लाख तक का लोन पाएँ, कैसे हम लोग पा सकते हैं? आज मैं इस वीडियो में आपको पूरी तरह से अच्छे से जानकारी दूंगी। प्रधानमंत्री मुद्रा लोन कैसे प्राप्त करें स्वयं सहायता समूह की महिलाएं। महिलाओं के लिए मुद्रा लोन, जी हाँ, इस वीडियो में मैं महिलाओं के लिए मुद्रा लोन के बारे में बताऊंगी। इस योजना में महिलाओं के लिए विशेष लाभ प्रदान किए गए हैं। सरकार द्वारा सिर्फ महिला आवेदकों को मुद्रा क्रेडिट के लिए विशेष बजट आवंटित करने का फैसला किया गया है। इस योजना में आवेदन करने के साथ ही महिला आवेदक व्यक्तिगत रूप से या पार्टनर, जी हाँ, व्यक्तिगत रूप से या पार्टनरशिप के रूप में खुद का व्यवसाय शुरू कर सकती है। वे इसके लिए सैलून सलून, हैंडीक्राफ्ट या एवं टेलरिंग यूनिट जैसे छोटे व्यवसाय शुरू कर सकती हैं। एक अनुमान से पता चला है कि अब तक एक दशमलव आठ लाख करोड़ के लोन का वितरण किया जा चुका है और देश में मुद्रा क्रेडिट धारकों में सत्तर प्रतिशत महिलाएं हैं जिन्होंने यह प्राप्त किया है। और यह आंकड़ा आने वाले, जी हाँ, और यह आंकड़ा आने वालों सालों में बढ़ता जाएगा। एस टी, एस एस सी और ओबीसी के लिए मुद्रा लोन। इस योजना में एस टी, एस एस सी एवं ओबीसी कैटेगरी के लाभार्थियों को शामिल करने का भी लक्ष्य रखा गया है। इस योजना का लाभ उठाने के लिए इन लाभार्थियों को मुद्रा लोन के लिए आवेदन फॉर्म के साथ अपना एस टी, एस एस सी या ओबीसी जाति का प्रमाण पत्र जमा करना होगा। सरकार की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में 20 प्रतिशत लाभार्थी एसएससी कैटेगरी के, 5 प्रतिशत लाभार्थी एस एस डी कैटेगरी के और 35 प्रतिशत ओबीसी ओबीसी कैटेगरी के लोग हैं जो इस मुद्रा लोन का लाभ उठा रहे हैं। मुद्रा बैंक योजना के द्वारा कवर किए गए क्षेत्र। शुरुआत में इस प्रधानमंत्री मुद्रा बैंक योजना ने कुछ चुने हुए क्षेत्रों का लक्ष्य तय किया है, जिससे जिसमें शामिल।
होने वाले क्षेत्र भूमि परिवहन, कपड़ा उत्पाद, खाद्य उत्पाद और सामाजिक, व्यक्तिगत एवं सामुदायिक सेवाएँ आदि हैं। बाद में योजना की सफलता के अनुसार और भी क्षेत्रों को इसमें शामिल किया जा सकता है, लेकिन यह जल्द ही नहीं हो सकता। जी हाँ, ये जल्द ही नहीं हो सकता। इसे बढ़ाने के लिए कम से कम कुछ साल और लगेंगे। मुद्रा लोन और व्यक्तिगत लोन में अंतर। मुद्रा लोन एक विशेष लोन है जो कि केवल व्यापारियों या व्यापार में उपयोग करने के लिए ही उपलब्ध हो सकता है, जबकि व्यक्तिगत लोन यूनिवर्सल टाइप का लोन है जो कि व्यक्ति की वित्तीय ज़रूरतों को संतुष्ट करने के लिए उपलब्ध हो सकता है। मुद्रा लोन भारत सरकार द्वारा शासन के तहत है, जिसमें 10 लाख रुपए तक की राशि प्राप्त करने की सीमा तय है, जबकि व्यक्तिगत लोन पब्लिक एवं प्राइवेट दोनों ही बैंकों में उपलब्ध होता है। इसका मतलब यह है कि इसमें लोन की कोई सीमा नहीं होती, यह बैंक प्रबंधन द्वारा तय किया जाता है। मुद्रा लोन में ब्याज दर 10 से 16 प्रतिशत तक ऑफ़र की जाती है और ब्याज दर बैंक के लोन कैटेगरी के एवं लोन राशि के ऊपर निर्भर करती है, जबकि इसके स्थान पर व्यक्तिगत लोन में ब्याज दर 11 से 22 प्रतिशत तक चार्ज की चार्ज की जाती है, जो कि बैंक की पॉलिसी पर निर्भर करती है। इस योजना में मुद्रा कार्ड के माध्यम से लोन क्रेडिट होता है, जो बैंकों से आवेदकों के लिए विशेष रूप से दिया जाता है। वहाँ, वहीं दूसरी तरफ़ व्यक्तिगत लोन राशि आवेदकों के व्यक्तिगत अकाउंट में क्रेडिट होती है। इस प्रकार यदि प्रधानमंत्री मुद्रा बैंक योजना सफल होती है तो आने वाले वर्षों में देश की पूरी अर्थव्यवस्था में बढ़ोतरी होगी और भारत को दुनिया में सबसे शक्तिशाली अर्थव्यवस्थाओं में से एक एक के रूप में उभरने में मदद मिलेगी। इसी प्रकार स्वयं सहायता समूह की महिलाएँ लोन पा सकती हैं। स्वयं सहायता समूह की महिलाएँ ध्यान दें, अगर आपको लोन चाहिए तो आप लोन ले सकती हैं, लेकिन इतना आसान भी लोन लेना नहीं है। अगर आपको पर्सनली लोन चाहिए तो पहले बैंक, जो भी आपके यहाँ बैंक हो इस समय आपको मुद्रा लोन लेना है तो पहले आपको दिखाना होगा कि आपके बैंक लोन, जैसे आपका खाता है बैंक में, तो आप आउट गोइंग कितना करती हैं।
आप लोग यही कहती है ना कि दीदी आप जो दिखाता तो बहुत सा लोन है, लेकिन हम लोग को प्राप्त नहीं होता है, हम लोग को नहीं मिलता है। तो इसके कुछ रीज़न है, कुछ वजह है। वजह इस प्रकार से है कि आप लोग इसे खाता तो खुलवा लेती हैं, लेकिन आउट गोइंग नहीं करती हैं। जैसे हम लोग का कोई भी व्यापार है, हम लोग जो है पैसा लेते हैं, सामान देते हैं और फिर उस पैसे से लेकर सामान खरीद कर लाकर फिर बेच देते हैं। तो क्या होता है कि हमारा बैंक में पैसा ना तो जाता है और ना ही आता है। तो बैंक को हमारे आय व्यय के बारे में नहीं मालूमात होती। जब आय व्यय के बारे में बैंक को नहीं मालूम होगा तो वो ऋण हमें कैसे देगा? उसको कैसे मालूम चलेगा बैंक वालों को कि आपका लेन देन अच्छा है, आप इतना आउटगोइंग करती हैं? तो इसके लिए हम लोग को करना क्या होगा? सबसे पहले हम लोग को करना है कि गूगल पे, पेटीएम जो भी इस समय चल रहे हैं, फ़ोन पे, हम लोग को यही यूज़ करना चाहिए, क्रेडिट वाला काम। आप कोई भी सामान खरीदिए अपनी दुकान पे, कोई भी अपने आपके यहाँ अगर सामान लेता है तो आप अपने के गूगल पे इस्तेमाल कीजिए। तो उससे क्या होगा कि वो दिखाएगा कि आपके दुकान पे इतनी ख़रीदारी हुई। और आपको अगर किसी को पैसा देना है तो आप भी गूगल पे करिए, फ़ोन पे कीजिए, पेटीएम कीजिए। तो आपके बैंक द्वारा जब पेटीएम होगा तो मालूम होगा कि आपने एक महीने में कितने व्यापार के लिए, जैसे आप जो भी सामान खरीदती हैं दुकान के लिए, आप एक महीने में कितने सामान खरीदी। आप कोई भी दुकान समझ लीजिए, आपका जैसे मैं एक आपको उदाहरण के लिए बता दे रही हूँ कि आपका मल्टीपर्पज़ दुकान है, आप किसी हड़ाक सराय चल गई या कोई भी जनरल स्टोर गया, आप थोक में रे, रेट में सामान खरीद रही हैं तो आप उसे पेटीएम कर दीजिए तो आपके बैंक से पैसा कटेगा। तो ये मालूम हो जाएगा कि इस दुकानदार के यहाँ आपको इतना पैसा आपने पेड किया है। फिर आपकी दुकान में जब कोई लेने आता है तो वो भी पेटीएम करेगा, तो वो आपके खाते में आएगा। या ऐसा भी आप कर सकती हैं कि दुकान में जितनी भी सेलिंग हो आप पूरे पैसे को ले जाकर बैंक में जमा कर दीजिए। फिर आप उस पैसे को किसी को भी देना है आपको तो पेटीएम करके, गूगल पे करके, फ़ोन पे करके, मनी ट्रांसफ़र करके आप इस तरह आउटगोइंग दिखा सकते हैं बैंक मैनेजर को। क्योंकि लोन इसीलिए असंभव हो जाता है मिलना और देना भी। जब हम बैंक में जाते हैं, आप लोग सभी एक ही क्वेश्चन करते हैं, दीदी आप कई प्रकार की लोन बताते हैं लेकिन हम लोग को लोन मिलता नहीं है, सब झूठ है। झूठ कुछ नहीं है, लेकिन आप लोग को थोड़ा सा नियम नहीं मालूम है, इस वजह से दिक्कत हो जाती है। बैंक वाला मुद्रा लोन जरूर देगा आपको, लेकिन क्यों देगा? कुछ तो आपका देखेगा क्रेडिट। तो क्रेडिट दिखाने के लिए आपको करना क्या है, बैंक से आउटगोइंग दिखानी है। तो ऐसा कीजिए, आप अगर छोटे दुकानदार हैं या जो भी दुकानदार हैं, आप जो भी सेलिंग करें पूरे पैसे को अपने बैंक अकाउंट में डालिए। जैसे आपने दिन भर की बिक्री की तो शाम के पाँच या छः बजे बैंक बंद हो जाती है, तो चार बजे तक अपने जितने भी बिक्री की आप बैंक में डाल दीजिए। जब आप पूरे पैसे बैंक में डाल देंगे, आपके पास जो भी हो दस हज़ार बीस हज़ार बैंक में डाल दीजिए। फिर जब आप किसी को पैसा देना होगा तो आप जो है कि पेटीएम गूगल पे कर दीजिए, या तो अगले दिन उस पैसे को निकाल लीजिए सुबह। ऐसा भी कर सकते हैं, आप अगले दिन सुबह पैसे को निकालिए और हर दिन शाम को चार बजे बैंक में पैसा डालिए। इससे आपका क्या होगा कि जब आप एक महीने तक आउट गोइंग करेंगे, अगर बीस बीस हज़ार करके आप डेली डालते हैं तो आप समझ जाइए कि आपने एक महीने में कितना बैंक में खाते में जमा किया। और जितनी बार आप डालेंगे उतनी बार निकासी भी करेंगे। तो आउट गोइंग हो गया ना, बीस हज़ार डेली के हिसाब से आप जोड़ लीजिए कितना हो गया, बीस हज़ार, तीस हज़ार, जो भी आपके आपके पास नहीं होगा तो दस ही हज़ार रख लीजिए। दस हज़ार डेली का तो तीन लाख आपका हो गया आउट गोइंग। तो जब बैंक मैनेजर देखेगा कि आप बैंक से निकासी या लेन देन कर रहे हैं, बैंक से लेन देन कर रहे हैं, तो आपकी आउट गोइंग कितनी है, आपके महीना में कितना आप बिक्री कर लेते हैं या कितना आप लेन देन कर लेते हैं, तो इस हिसाब से आपको ऋण दे देगा। बैंक में मेन दिक्कत यही होती है मुद्रा लोन लेने के लिए, जब आप लेन देन करेंगे आपको दिखाना होगा कि आप बैंक खाते से लेन देन कितना करते हैं, ये बहुत ही ज़रूरी है। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। ये आप अपने लिए नहीं, अगर आपको मुद्रा लोन नहीं चाहिए, जो भी इस समय मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो शेयर ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि इस समय पैसे की ज़रूरत सभी को है। अगर पैसा नहीं तो कोई बिजनेस नहीं, पैसा है तो बिजनेस है। तो हो सके आपको ना मिले सहायता, किसी और को सहायता मिल जाए। तो व्हाट्सएप नंबर, फेसबुक पे आप जहाँ हो सके इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।